Hello friends, welcome to Mech learning point. ये हमारा Theory of machine का लास्ट पार्ट है गाइस। इसमें हम डिस्कस करेंगे 461 से 469 तक। इसके बाद हम नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे गाइस। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 461। इसमें पूछा गया है the critical speed of a rotating shaft depends upon. Critical speed होती है वो क्या होती है? ओमेगा सी इक्वल टू होता है ओमेगा एन। ये नेचुरल फ्रिक्वेंसी है। जब ओमेगा सी क्रिटिकल स्पीड किसके बराबर होती है? नेचुरल फ्रिक्वेंसी के। तो नेचुरल फ्रिक्वेंसी क्या होती है अंडर रूट में एस बाई एम। तो इसलिए क्रिटिकल स्पीड हमारी किस पर डिपेंड करती है? स्टिफनेस और मास पर। ये क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं फ्रेंड्स। तो इसका आंसर क्या है हमारा? ऑप्शन नंबर सी है, मास एंड स्टिफनेस। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 462। इसमें दो लिस्ट दी गई है फ्रेंड्स, एक लिस्ट इधर दी गई है और दूसरी लिस्ट है, इसमें गियर्स दी गए हैं, helical gear, herringbone gears, worm gear, hypoid gear. ठीक है, तो इनको सेकंड लिस्ट से हमें मैच करना है। ये सारी चीज़ें हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो हेलिकल गियर क्या होते हैं? In helical gear the teeth are curved, each being helical in shape. ये इसमें जो गियर्स होते हैं इस टाइप के, उनमें जो टीथ होते हैं वो कैसे होते हैं? हेलिकल शेप के होते हैं। इसमें ये इस तरीके से इंक्लाइंड होते हैं, मतलब इसमें हेलिक्स एंगल पर वो क्या होते हैं? इंक्लाइंड होते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, the helical gear can be used at a higher velocity than spur gear and have greater load carrying capacity. इसकी जो लोड कैरिंग कैपेसिटी होती है वो क्या होती है? बहुत ज़्यादा होती है हेलिकल गियर की, इसलिए हम इसको स्पर गियर की जगह यूज कर सकते हैं। Helical gears have the disadvantage of having end thrust. End thrust होता है इसमें, as there is a force component along the gear axis. जो क्या होता है, फोर्स का कंपोनेंट होता है किसके अलोंग? गियर के एक्सिस के along. The bearing and the assembly mounting the helical gear must be able to withstand the thrust load. ठीक है, तो ये हमारे क्या है, हेलिकल गियर्स होते हैं। और डबल हेलिकल और इसको हेरिंगबोन गियर भी बोलते हैं। Double helical gear is equivalent to a pair of helical gear secure together, one having a right hand helix and other a left hand helix. एक में क्या होते हैं, राइट हैंड हेलिक्स होते हैं और दूसरे में लेफ्ट हैंड हेलिक्स होते हैं। इस तरीके से ये यहाँ पे, ये इस तरीके से एक गियर है, ये दूसरा है, तो इसमें इस तरीके से होते हैं और दूसरे में इस तरीके से होते हैं ये। ठीक है, तो the teeth of the two rows are separated by a groove used for tool run out. जो उनके बीच में ग्रूव्स जो रखा गया था वो किसके लिए यूज किया जाता है? टूल रन आउट के लिए। Axial thrust which occurs in case of single helical gear is eliminated in double helical gear. जो हमारा सिंगल हेलिकल गियर होते हैं उसमें जो एंड थ्रस्ट आता है उसको क्या कर दिया जाता है, इसमें डबल हेलिकल गियर में एलिमिनेट कर दिया जाता है। तो this is because the axial thrust of the two rows of teeth cancel each other. जो टू रोज होती हैं, दोनों रोज क्या कर देती हैं, एक दूसरे को जो एक्सियल थ्रस्ट आ रहा है उसको कैंसिल आउट कर देती हैं। तो these can be run at a high speed with less noise and vibration. Single helical gear में रिडक्शन इन नॉइस, नॉइस को अपन रिडक्स कर, रिड्यूस कर सकते हैं, इंपैक्ट स्ट्रेसेस को रिड्यूस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या आता है, सिंगल हेलिकल गियर में एंड थ्रस्ट आता है तो उसको हम डबल हेलिकल गियर में रिमूव कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हेलिकल गियर क्या होते हैं, इनमें क्वाइट मोशन होती है। ठीक है, और हेरिंगबोन गियर में क्या होते हैं, जीरो एक्सियल थ्रस्ट, हेरिंगबोन में जीरो एक्सियल थ्रस्ट होता है। ठीक है, और बॉम्ब गियर क्या होते हैं, बॉम्ब गियर होते हैं एक्सट्रीम स्पीड रिडक्शन, जो लार्ज स्पीड रिडक्शन के लिए अपन बॉम्ब गियर का यूज करते हैं। ठीक है, और हाई हाइपोइड गियर का यूज कहाँ करते हैं, नॉन इंटरसेक्टिंग और नॉन पैरेलल शाफ्ट को कनेक्ट करने के लिए, जो क्या होते हैं, नॉन इंटरचेंजेबल होते हैं। तो इसलिए डी का क्या हो जाएगा वन, तो डी का वन किस में है, ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। डी का वन, सी का फोर्थ हो जाएगा, बॉम्ब गियर का फोर्थ हो गया, इसका सेकंड और इसका ए का क्या होगा थर्ड। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं next question 463, the bearing characteristic number in a hydrodynamic bearing depends on. तो जो बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक नंबर होता है हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग में, फ्लूइड बियरिंग्स में, वो किस पर डिपेंड करता है ये पूछा गया फ्रेंड्स। तो इसके लिए फॉर्मूला रहता है हमारा S equal to R upon C का होल स्क्वायर इंटू में म्यू इंटू एन अपॉन में पी। तो ये इसको हम क्या कहते हैं, समरफील्ड नंबर बोलते हैं। In design of the fluid bearing the Sommerfeld number is used extensively in hydrodynamic lubrication analysis. ठीक है, तो हाइड्रोडायनेमिक लुब्रिकेशन एनालिसिस में अपन किस नंबर का यूज करते हैं, समरफील्ड नंबर का यूज करते हैं, जिसको हम डिफाइन करते हैं इससे एस इक्वल टू ये होता है। तो यहाँ पे म्यू क्या है, डायनेमिक विस्कोसिटी है या एब्सोल्यूट विस्कोसिटी बोलते हैं, और एन क्या है, नंबर ऑफ स्पीड है, और एन क्या है यहाँ पे, स्पीड ऑफ रोटेटिंग शाफ्ट है। पी क्या है यहाँ पे, load per unit of projected bearing area या फिर प्रेशर बोल सकते हैं। लोड पर यूनिट एरिया क्या होता है, प्रेशर होता है, तो ये पी प्रेशर है हमारा। R radius of the shaft और सी क्या है, रेडियस क्लियरेंस। ठीक है, तो ये किस पे डिपेंड कर रहा है हमारा, म्यू पे भी और एन पे और पी पे, प्रेशर पे डिपेंड कर रहा है और स्पीड पे डिपेंड कर रहा है और विस्कोसिटी पे डिपेंड कर रहा है। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, viscosity, speed and bearing pressure. तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा इसका। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 464। इसमें भी हमें क्या करना है, दो लिस्ट दी गई है, दोनों को मैच करना है फ्रेंड्स। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन तो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं लास्ट लेक्चर्स में। तो क्वाड्रेटिक साइकिल चेन को हम क्या कहते हैं, फोर बार चेन भी बोलते हैं। इसके इन्वर्जन्स दिए गए हैं। फोर बार चेन का इन्वर्जन क्या होता है, डबल क्रैंक मैकेनिज्म। ठीक है, कपलिंग रॉड और फिर लोकोमोटिव, क्रैंक रॉकर मैकेनिज्म, इसको बीम इंजन एग्जांपल होता है। डबल लीवर मैकेनिज्म का एग्जांपल होता है वाट इंडिकेटर मैकेनिज्म। और एकरमैन स्टीयरिंग गियर होता है, इसमें हम फोर लिंक मैकेनिज्म होता है, ठीक है, फोर लिंक होती हैं और चारों में क्या होते हैं, टर्निंग पेयर होते हैं, इसलिए ये हमारा क्या है, फोर बार चैन का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं फ्रेंड्स। और सिंगल स्लाइडर क्रैंक चैन में यहाँ पे पूछा गया है सिंगल स्लाइडर क्रैंक चैन का क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ऑसिलेटिंग सिलेंडर इंजन मैकेनिज्म। तो ये हमारा थर्ड इन्वर्जन रहता है ऑसिलेटिंग सिलेंडर इंजन मैकेनिज्म। और इसमें क्या आता है, क्रैंक एंड स्लॉटेड लीवर, तो थर्ड इन्वर्जन, तो बी का क्या हो जाएगा third. Double slider crank chain का क्या होता है, ओल्डहम्स कपलिंग, ये स्कॉच यॉक होता है सेकंड इन्वर्जन। फर्स्ट में इलिप्टिकल ट्रेमल, जो लास्ट वाला क्वेश्चन था उसमें इलिप्टिकल ट्रेमल दिया गया था, लेकिन यहाँ पे क्या दिया गया, ओल्डहम्स कपलिंग थर्ड इन्वर्जन, तो इसलिए सी का क्या हो जाएगा फोर्थ, ठीक है। तो ए का क्या हो गया थर्ड, ए का थर्ड, बी का टू और सी का क्या हो गया फोर्थ, और डी का क्या हो जाएगा one, response slide, option number D correct हो जाएगा इसका। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 465, a reverted gear train is one in which the output shaft and input shaft, ये जो आउटपुट शाफ्ट और इनपुट शाफ्ट जो रहते हैं गियर ट्रेन के, रिवर्टेड गियर ट्रेन के, वो कैसे होते हैं, ठीक है। तो रोटेट इन अपोजिट डायरेक्शन या फिर are coaxial, are at the right angle to each other, are at an angle to each other, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, रिवर्टेड गियर इस तरीके से होता है हमारा, ये हम भी हम डिस्कस कर चुके हैं फ्रेंड्स। तो इसमें क्या होता है, if the axis of the first and the last wheel of a compound gear coincide, तो जो फर्स्ट व्हील ये है और लास्ट व्हील ये है, इन दोनों के जो एक्सेज हैं वो क्या करते हैं, कॉन्साइड करते हैं। तो इस प्रकार जब कॉन्साइड करते हैं तो ये हमारा क्या बनता है, रिवर्टेड गियर ट्रेन बनता है, ठीक है। तो रिवर्टेड गियर ट्रेन में क्या होते हैं, दोनों एक्सेज क्या होते हैं, कोएक्सियल होते हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 466, इसमें पूछा गया है when a slider moves with a velocity v on a link rotating at an angular speed of omega, the Coriolis component of acceleration is given by. तो कोरियोलिस कंपोनेंट हम देख चुके हैं फ्रेंड्स कई बार, ये क्या होता है टू we into में ओमेगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब देखते हैं next question 467, the total number of instantaneous centre for a mechanism consisting of n links. तो नंबर ऑफ इंस्टेंटेनियस सेंटर अपन किससे निकालते हैं, एन इंटू में एन माइनस वन अपॉन में टू, तो इसका है ऑप्शन नंबर डी। ये हम सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं गाइस लास्ट लेक्चर्स में अच्छे से, ठीक है। अब ये 468 में पूछा गया है, in a cam drive it is essential to offset the axis of a follower. तो फॉलोअर के दो प्रकार से अरेंजमेंट किए जाते हैं गाइस, एक होता है इनलाइन अरेंजमेंट और दूसरा होता है ऑफसेट अरेंजमेंट। तो इनलाइन अरेंजमेंट में क्या होता है, The centre line of a follower passes through the centre line of the camshaft. Camshaft की सेंटर लाइन से पास करता है फॉलोअर का जो सेंटर लाइन है, ठीक है। लेकिन ऑफसेट फॉलोअर में क्या होता है, the centre line of the follower does not pass through the centre line of the camshaft. जो कैमशाफ्ट की सेंटर लाइन है उससे पास नहीं करती है फॉलोअर की सेंटर लाइन, उसमें थोड़ा सा डिस्टेंस पर से पास करती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ऑफसेट कहते हैं। The amount of offset is the distance between these two centre lines. इन दोनों सेंटर लाइंस के बीच में कुछ डिस्टेंस होती है, उसी को हम क्या कहते हैं, ऑफसेट कहते हैं। तो the offset causes a reduction of side thrust present in the roller follower. तो इसके कारण, ऑफसेट के कारण क्या होता है, जो साइड थ्रस्ट आता है उसमें रोलर फॉलोअर में, उसको हम क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ऑफसेट प्रोवाइड किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, decrease the side thrust between the follower और द गाइड. तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा इसका। अब देखते हैं next question 469, if a mass M oscillates on a spring having mass M S and stiffness K, then the natural frequency of the system is given by. तो ये क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर कोई स्प्रिंग है उसका मास को भी अगर कंसीडर कर रहे हैं तो इसके लिए जो नेचुरल फ्रिक्वेंसी आती है वो कितनी आती है हमारी, ये आती है K upon M plus M S upon में थ्री, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है इसका। गाइज आपको मेरा अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, because you know guys YouTube policies, YouTube policies में 1000 सब्सक्राइब कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है। तो I have to complete 1000 subscriber within one month. अगर ऐसा नहीं होता है तो चैनल बंद होने के चांसेस ज़्यादा हैं गाइस। इसलिए अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.